तो हेलो फ्रेंड्स, आइए इस वीडियो में बात कर लेते हैं AAA TECHNOLOGIES की, क्योंकि दोस्तों आप देख सकते हो फ्राइडे के दिन एक बहुत ही अच्छा ब्रेकआउट पैटर्न देखने को मिल रहा है। ये जो स्टॉक है 3.74% की रैली के साथ क्लोज हो गया है और इसकी जो क्लोजिंग प्राइस है 58.25 रुपीस है। तो आइए इसका टेक्निकल चार्ट पैटर्न स्टडी कर लेते हैं, देख लेते हैं कि आने वाले टाइम में क्या ट्रेंड्स रह सकते हैं, क्योंकि ये जो कंपनी है एक IT sector की कंपनी है, स्मॉल कैप कंपनी है। इसके पहले फंडामेंटल्स देख लेते हैं, फिर इसके टेक्निकल चार्ट का भी स्टडी करेंगे। तो एंड तक जरूर हमारे वीडियो को ध्यान से सुने। सबसे पहले नए आए हो हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें और बेल आइकन का बटन जरूर प्रेस कर लें, इससे आपको हमारे आने वाले वीडियोस का नोटिफिकेशन मिल जाएगा। दोस्तों आइए पहले इसके फंडामेंटल चेक कर लेते हैं। मार्केट कैप देख लो कंपनी का 72 करोड़ का है, बहुत ही छोटी कंपनी है, स्मॉल कैप कंपनी है। पीई मल्टीपल्स 25 के हैं, जबकि सेक्टर के पीई मल्टीपल्स देखो 28 के हैं। मतलब सेक्टर के मुकाबले ये जो स्टॉक है बहुत ही सही वैल्यूएशंस पे मिल रहा है, क्योंकि दोस्तों दो ही तरीके होते हैं, जहाँ तो कंपनी की जो प्राइस है वो रिड्यूस होनी चाहिए, जहाँ फिर कंपनी की अर्निंग ग्रो होनी चाहिए, तभी जो है वो आपको पीई मल्टीपल सही मिल सकती हैं। तो यहाँ पे देखो पिछले कुछ मंथ से इस स्टॉक में जो है वो गिरावट चल रही थी, तो गिरावट होने के कारण अब इस स्टॉक की वैल्यूएशन जरूर सही हो चुकी है। प्राइस टू बुक रेशो भी 3.01 की है, जबकि आर ओ ई परसेंटेज इसकी 8.64% की चल रही है और ई पी एस 2.06 का है और डिविडेंड यील्ड ये कंपनी 0.59% का देती है। तो पिछले कुछ मंथ्स की गिरावट के बाद अब इस स्टॉक की जो वैल्यूएशन जरूर सही होती दिखाई दे रही है, क्योंकि पहले ये जो स्टॉक है बहुत ही तेज़ी से भागा था, नियरली 100 के लेवल को भी क्रॉस कर गया था, लेकिन उसके बाद आप देख सकते हो कंटिन्यूसली गिरावट हो रही है। सितंबर के बाद इस स्टॉक में कंटिन्यूसली गिरावट हो रही है। तो ये लास्ट वन ईयर का पैटर्न है। यहाँ पे देखो इसकी जो चार्ट पैटर्न है वहाँ पे देखो कंटिन्यूसली इसके चार्ट में गिरावट ही देखने को मिली हुई है और एक ट्रेंड लाइन बनती दिखाई दे रही है, क्योंकि ये जो स्टॉक है जैसे ही अपनी ट्रेंड लाइन के राउंड जाता है, क्योंकि जब रैली होती है तो एक RESISTANCE लेवल ये स्टॉक फेस करता है इस ट्रेंड लाइन के राउंड, और उसके बाद इस स्टॉक में गिरावट होती है। फिर कुछ रैली होती है तो ट्रेंड लाइन के राउंड जाके ये स्टॉक फिर गिरावट शो करता है। तो कंटिन्यूसली इसके चार्ट में गिरावट ही देखने को मिली हुई थी, लेकिन अब इस स्टॉक ने अपनी ट्रेंड लाइन को जरूर ब्रेकआउट पैटर्न शो किया है और अपनी ट्रेंड लाइन के ऊपर एक ब्रेकआउट शो किया है। तो ये एक पॉजिटिव इंडिकेशन है। आने वाले टाइम में यदि ये स्टॉक अपनी ट्रेंड लाइन के ऊपर प्राइस को मेंटेन कर लेता है तो फिर बहुत ही बड़ी ब्रेकआउट रैली इस स्टॉक में शुरू हो सकती है, क्योंकि वैल्यूएशंस भी सही हो चुकी हैं।
और इसका ओवरऑल चार्ट पैटर्न देखो, पहले इसमें कंटिन्यूसली गिरावट ही चल रही थी, लेकिन अब इस स्टॉक ने लोअर सपोर्ट बना के बहुत ही ब्यूलिश मोमेंटम जो है वो शो कर दिया है। तो क्लियरली एक तरह से ब्रेकआउट पैटर्न है और आप देख सकते हो लास्ट वन मंथ में अब इस स्टॉक में जो है 25 परसेंट की रैली है, फाइव डेज़ में भी 11 परसेंट के अराउंड रैली हो चुकी है। तो एक अच्छा पैटर्न ज़रूर यहाँ पे बनता दिखाई दे रहा है। तो यहाँ पे देखो इस स्टॉक ने 43 के अराउंड पहले सपोर्ट बनाया था, फिर इस स्टॉक ने अपना SPORT LEVEL जो है वो इंक्रीज़ भी किया है, 51 के अराउंड बनाया है। तो ये एक अच्छी इंडिकेशन है। तो आने वाले टाइम में यदि ये जो स्टॉक है ये अपने 61 के लेवल को ब्रेक कर देता है, क्योंकि अब इसका जो RESISTANCE LEVEL है वो 61 के अराउंड ही निकल कर आ रहा है, क्योंकि जैसे ब्यूलिश रिवर्सल हो रही है, वैल्यूएशन भी सही हो चुकी हैं, तो आने वाले टाइम में यदि नंबर्स भी पॉजिटिव रहते हैं तो एक एक्सपेक्टेशंस हैं कि कंपनी अच्छे ट्रेंड शो करेगी, क्योंकि दिसंबर में भी कंपनी के ओवरऑल नंबर पॉजिटिव ही रहे थे। तो बड़ी गिरावट के बाद इस स्टॉक में एक निवेश का मौका ज़रूर बनता दिखाई दे रहा है। बड़ी गिरावट के बाद अब ये जो स्टॉक है ब्यूलिश रिवर्सल जरूर शो कर सकता है। तो लॉन्ग टर्म में देखो फाइव इयर्स में अच्छे रिटर्न्स हैं, हंड्रेड सिक्स परसेंट के बढ़िया रिटर्न्स ही दिखाई देंगे, क्योंकि ये जो स्टॉक है अक्टूबर ट्वेंटी में ही लिस्ट हुआ था, तो बहुत ही शॉर्ट टर्म में अच्छे रिटर्न्स इसने अपने निवेशकों को बना के दिए हैं। अब यदि इसका 61 का लेवल क्रॉस हो जाता है, क्योंकि अब इसकी जो RESISTANCE LEVEL है वो 61 के अराउंड ही निकल कर आ रही है, तो यदि ये स्टॉक इस लेवल को पार कर लेता है 61 के लेवल को, तो बहुत ही बड़ा धमाका भी इस स्टॉक में देखने को मिल सकता है। साथ में यदि इस कंपनी के नंबर भी पॉजिटिव आ जाते हैं तो फिर सोने पे सुहागा ही आपको मिल सकता है। तो इसलिए हम आपको यही कहेंगे नेक्स्ट वीक में इसके स्टॉक की प्राइस पे वॉच रखें और जो हमने आपको लेवल बताए हैं ना वहाँ पे ज़रूर फोकस रखें, क्योंकि यदि कंपनी के नंबर पॉजिटिव रहे तो इस स्टॉक में बड़ा धमाका एक्सपेक्ट किया जा सकता है। क्योंकि दोस्तों पहले इस स्टॉक में जैसे गिरावट हो रही थी तो कंपनी ने एक क्लैरिफिकेशन भी कर दी थी कि कंपनी का बिजनेस जो है उसका प्राइस मूवमेंट से कोई लेना देना नहीं है, जो प्राइस मूवमेंट हो रही है that is only due to the market conditions. तो कंपनी का प्राइस मूवमेंट से कोई भी लेना देना नहीं है, ऐसा कंपनी ने पहले क्लैरिफाई भी किया हुआ है। तो कंपनी जो है अदरवाइज अच्छी है, बढ़िया है, वैल्यूएशंस भी सही हैं, तो एक सही मौका जो है बन रहा है, तो आप उसका पूरा पूरा फ़ायदा उठा सकते हो, क्योंकि बड़ी गिरावट के बाद अब इस स्टॉक में ब्रेकआउट पैटर्न देखने को मिल सकता है। शॉर्ट टर्म में 61 के लेवल का एक बहुत ही बड़ा RESISTANCE इस स्टॉक को फेस करना पड़ सकता है। यदि 61 का लेवल क्रॉस हो गया तो इस स्टॉक में 80 के टारगेट भी आपको देखने को मिल सकते हैं। Thanks again, मिलेंगे नई वीडियो के साथ। अभी तक यदि आप हमारे चैनल को नहीं सब्सक्राइब कर पाए हो तो हमारे चैनल को आप सब्सक्राइब जरूर कर लें।